लाल रंग का दिखने वारा चुकंदर हमारी सेहत के लिए काफी फाइदेमन होता है। इसे चहरे पर लगाने से गुलाब जैसा निखाराता है। तो आए जानते हैं कैसे चुकंदर अपकी सुन्दरता बढ़ा सकता है। आपको शांत बनाए रखने में मदद करता है। कई बार अपनी व्यस दिनचर्या की वज़ा से ये भूली जाती है कि आपको किसी पार्टी या फंक्शन में जाना है। जब आपको ये यार आता है तब तक बहुत देर हो जाती है। आपके पास पार्लर जाकर घंटे बर फेशेल करने का समय भी नहीं होता। अकसर ऐसी स्थीती में आपको जरूरत होती है किसी ऐसे मास या फेस पैक की जो मिंटों में आपकी सुनदरता निखा दी। तब चुकंदर आपकी रंगत निखाने का सबसे अच्छा उपाय होता है। चुकंदर का फेस पैक बनाने के लिए दो बड़े चमच चुकंदर का रस ले। अब इसमें एक छोटा चमच शहर मिला ले। इसे पूरे चहरे और गर्दन पर लगाए। और 20-25 मिनिटक लगा रहने में। फिर इसे रुई की साहियता से साफ करे। और ठंडे पाने से चह चुकंदर का रस मिलाकर पैस्ट आयार करें। इस पैस्ट को चहरे और गर्दन पर लगाए। और सूखने लिए। जब यह सूख जाए तो इसमें थोड़ा थोड़ा पाने चिरके और हलके हाथों से मसाज करते हुए इसे निकाले। आखों की सुंधरता बढ़ाने के और हलके हाथ या उंगलियों से पाच मिनट तक मसाज करते और आधे घंटे तक लगा रहने भी। बाद में थंडे पानी से धोले गुलाबी होटों के लिए। गर्मियों में पानी के वज़़ा से होट सूख जाते हैं और फटने लगते हैं। इनका खास ख्याल रखने और गुलाबी बनाए रखने के लिए चुकंदर के जूस को आधे घंडे के लिए फ्रेज में रखते हैं। जब यह गाड़ा हो जाए तो इसे होटों पर लगा और राद भर लगा रहने दे। सुबह रूई में मलाई लगा कर इसे साफ कर लें। त्वचा के रंगत निखाने के लिए वाइटनिंग मास। चहरे के त्वचा से गंदगी साफ करने और निखार लाने के लिए यह मास्क बेहत फायदेमन है। इसे बनाने के लिए एक चमश बेसन में एक चमश चुकंदर का रस और दही मिला कर पैस तयार करें। अगर आप चाहें तो इसमें गुलाब क पंखुणिया का रस भी मिला सकते हैं। इस मास को चहरे और गर्दन पर लगा है। मास को आधे गंदे तक लगा रहने दे और बाद में हलके गुनगुने पानी से चहरा धोले। तो यह थे चुकंदर के कुछ ब्यूटी टिप्स। अगर आपको हमारा ये वीडियो तो देखते हैं ये लोटस अयर्वेदा इंडिया।